आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार कीव में लगतार धमा के जुआरी बड़ी खबर सामने आ रही है कीव में अब तक करीब 16 धमा के उए यूकरेन और रूस के सैनिकों में भीशड गोली बारी यूकरेन के राश्रपती जिलैंसकी का बयाना अए सामने बड़ी खबर सामने आ रही है उडेसा पारे बंबारी की तैयारी करा रूस यूकरेन को लड़ाको विमान की जरूरत जिलेंस्की ने कहा यूकरेन के रास्पती जिलेंस्की का बड़ा बयान आयस सामने उडेसा पर बंबारी की तैयारी कर रहा रूस यूकरेन को लड़ा को विमान की जरूरत चिलेंसकी ने कहा रूस के हवाई हमले में यूकरेन तबहा बड़ी खवर सामने आ रही है रूस ने यूकरेन का एर बेस द्वस्त किया रूसी सेना ने विनित्सिया में आथ मिसाईले गिराई रूस के हवाई हमले में यूक्रेन तबहा बड़ी ख़बर सामने आ रही है रूस ने यूक्रेन का एर बेस किया द्वास्त रूसी सेना ने विनित्सिया में आठ मिसाईले दागी यूक्रेन के इर्विन लुहांस्क में भी शर्ट अबाही रूस की लगतार गोली बारी जारी इर्विन में तीन बच्चे और महिला की जान गई यूक्रेन के इर्विन लुहांस्क में भी शर्ट अबाही रूस की लगतार गोली बारी जारी इर्विन में तीन बच्चे और एक महिला की मौत रूसी मीडिया के हवाले से बड़ी खबर सामने आ रही है टर्की के रास्रपती ने पुतिन से की बात दोनों में यूक्रेन युद्ध पर हुई पाची रूसी मीडिया के हवाले से बड़ी खबर सामने आ रही है टर्की के रास्रपती ने पुतिन से की बात दोनों में यूक्रेन युद्ध पर हुई बात रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध जारी यूक्रेन की और से बड़ा दावा 11,000 रूसी सैनिक मारे गए 44,000 विवान 48 हेलिकॉप्टर गिराए गए बड़ा दावा किया जा रहा है रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध जारी युद्ध के बीच यूक्रेन की और से किया गया बड़ा दावा 11,000 रूसी सैनिक मारे गए बड़ा दावा किया जा रहा है 44,000 विवान 48 हेलिकॉप्टर गिराए जाने का किया जा रहा दावा कीव पर फाइनल हमले का रूसी प्लान तयार आर्मी एरफोर्स नेवी ने मिलकर बनाया वार प्लान बड़े हमले की तयारी में रूस, रूस की तरफ से बड़ी हमले की तयारी की चुआ रही है कीव पर फाइनल हमले का रूसी प्लान तयार रूस की तरह से बड़ा प्लान बना जो रहा है आर्मी एरफोर्स नेवी ने मिल कर बनाया वार प्लान बड़े हमले की तयारी में रूस रूसी सेना बड़ी कारवाई के लिए तयार यूक्रेन पर बहुत बड़े एक्शन की तयारी में रूस बड़े हत्यारों से यूक्रेन पर हमले कर सकता है रूस रूस यूक्रेन का युद्ध का ग्यारवा दिन सुमी में फसे हैं 700 भारती है भारती चात्रों ने दूतावास पर लगाया रूप भारती दूतावास से नहीं मिल रही बदद भारती चात्रों ने लगाई मदद की गोहार बिजली पानी खाने की दिक्कत 700 भारती अभी भी फसे हुए हैं हमारे पास निकलने का कोई रास्ता नहीं भारती चात्रों ने किया बात कही आक्रोश में छात्रों ने कहा रूस यूक्रेन युद्धका ग्यारवा देन कई भारती है फसे हुए सुमी में फसे हैं 700 भारती है भारती छात्रों ने दूतावास पर लगाए गंबीरा रो भारती दूतावास से नहीं मिल रही मदद यहां रुकेंगे एक छोटी से ब्रेक के लिए जुल दहासे रहूँगे आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार